प्यारे बच्चों, आज हम मराठी सुगम भारती इयत्ता सहावी की किताब से शाळा नको आताच सुटायला इस कविता को पढ़कर समझेंगे। बच्चों, शाळा नको आताच सुटायला का मतलब होता है इतनी जल्दी स्कूल की छुट्टी नहीं होनी चाहिए। यानी बच्चों को स्कूल में इतना मजा आ रहा है कि उन्हें वक्त का एहसास ही नहीं हुआ कि कब स्कूल की छुट्टी का वक्त हो गया, और वो नहीं चाहते कि अभी स्कूल की छुट्टी होना चाहिए। आइए बच्चों, कविता शुरू करते हैं। ऐका, म्हणा, वाचा, सुनो, बोलो और पढ़ो। पाटी नको आताच फुटायला, शाळा नको आताच सुटायला। भरभर सारे आवरून घेऊया, काय म्हणतात गुरुजी ऐकूया, चला ज्ञानाचा खजिना लुटायला, शाळा नको आता सुटायला। पाटी नको आताच फुटायला, यानी अभी स्लेट टूटनी नहीं चाहिए। बच्चों, पाटी यानी स्लेट। शाळा नको आताच सुटायला, स्कूल की भी अभी छुट्टी नहीं होना चाहिए। भरभर सारे आवरून घेऊया, जल्दी जल्दी तमाम काम समेट कर, बच्चों आवरून यानी समेट कर, काय म्हणतात गुरुजी ऐकूया, जल्दी जल्दी तमाम काम समेट कर सर क्या कहते हैं आइए सुनते हैं। चला ज्ञानाचा खजिना लुटायला, चलो इल्म का खजाना लूटने को। बच्चों, ज्ञान यानी इल्म और खजीना यानी खजाना। शाळा नको आताच सुटायला, स्कूल की अभी छुट्टी नहीं होना चाहिए। इतिहासामध्ये राजा आणि राणी, मराठीत ही गोड गोड गाणी, गणितातली कोडी लागली सुटायला, शाळा नको आताच सुटायला। इतिहासामध्ये राजा आणि रानी, बच्चों इतिहास तारीख मजमून को कहते हैं, तारीख मजमून के राजा और रानी। मराठीत ही गोड गोड गाणी, मराठी के खूबसूरत गीत। गणितातली कोडी लागली सुटायला, रियाजी के सवालात भी हल करते आ रहे हैं। यानी तारीख के राजा और रानी के किस्से सुनने में बड़ा मजा आ रहा है। मराठी के खूबसूरत गीत बहुत अच्छे लग रहे हैं और रियाजी के सवालात भी हल करते आ रहे हैं। इसलिए शाळा नको आताच सुटायला, इसलिए स्कूल की छुट्टी अभी नहीं होनी चाहिए।
चंद्र ताऱ्यांना चला निरखूया, विज्ञान गमतीही पारखूया. इंग्रजीचे शब्द लागले आठवायला, शाळा नको आताच सुटायला. चंद्र ताऱ्यांना चला निरखूया, चलो चांद तारों का मुशाहिदा करते हैं। निरखणे यानी मुशाहिदा करना। विज्ञान गमती ही पारखूया, साइंसी करिश्मे और इजादात भी समझते हैं। बच्चों, विज्ञान यानी साइंस और पारखणे यानी समझना। इंग्रजी शब्द लागले आठवायला, इंग्लिश के अल्फाज भी अब याद होने लगे हैं। शाळा नको आताच सुटायला, इसलिए अभी स्कूल की छुट्टी नहीं होनी चाहिए। बाई सांगतात माहिती अवांतर, गुरुजी देतात धडे निरंतर. यशाची शिखरे लागलीत दिसायला, शाळा नको आताच सुटायला. बाई सांगतात माहिती अवांतर, मैडम हमें अजाफी मालूमात देती हैं। बच्चों, बाई यानी मैडम, माहिती यानी मालूमात और अवांतर यानी अजाफी, यानी मैडम बच्चों को किताब की मालूमात के अलावा अजाफी मालूमात भी देती हैं। गुरुजी देतात धड़े निरंतर, हमारे सर हमें हमेशा अच्छी तालीम देते हैं। बच्चों, धड़े देने यानी अच्छी तालीम देना और निरंतर यानी हमेशा। यशाची शिखरे लागलीत दिसायला, हमें हमारी कामयाबी की मंजिल दिखाई दे रही है। बच्चों, यश यानी कामयाबी और शिखर यानी पहाड़ की चोटी यानी पहाड़ का सबसे ऊपरी सिरा। शाळा नको आताच सुटायला, इसलिए अभी स्कूल की छुट्टी नहीं होनी चाहिए। शाळा नाही तुरुंग आहे ज्ञानाचे द्वार, सगळ्यांसह मिळवू ज्ञान अपार. जग लागले आता कुठे समजायला, शाळा नको आताच सुटायला. शाळा नाही तुरुंग आहे ज्ञानाचे द्वार। स्कूल जेल नहीं है बल्कि इल्म हासिल करने का दरवाज़ा है। बच्चों, तुरुंग यानी जेल और द्वार यानी दरवाज़ा। सगळ्यांसह मिळवू ज्ञान अपार, सबके साथ मिलकर हम बेपनाह यानी बहुत ज्यादा इल्म हासिल करेंगे। बच्चों, अपार यानी बेपनाह। जग लागले आता कुठे समजायला। बच्चों, जग यानी दुनिया, अब धीरे धीरे ये दुनिया समझ में आने लगी है। शाळा नको आताच सुटायला, इसलिए अभी स्कूल की छुट्टी नहीं होनी चाहिए। बच्चों, इस कविता को लिखने वाली कवयित्री का नाम है ज्योति कदम।
ये थी बच्चों मराठी सुगम भारती यत्ता सहावी की कविता शाळा नको आत्ताच सुटायला। इंशाअल्लाह हम जल्द मिलते हैं एक नए सबक के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज।